इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म डोज और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किसलिए किया जा रहा है. जब तक आप पूरा कोर्स पूरा ना कर लें, तब तक इसे लेना बंद ना करें, भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो. लाइफ अस्टाइल में कम फैट की डाइट, व् इसलिए शेविंग करने, नाखून काटने और तेजधार वाली वस्तूओं का इस्तेमाल करते समय सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है. आम तोर पर, इस दवा को लेते समय शराब का सेवन ना करने की सलाह दी जाती है. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको लिव या क दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती है. यह नसों और आर्टरी के अंदर ब्लड क्लॉट के बनने की रोक थाम करता है. यह आपके शरीर में मु कीपवेन ट्रोंबोसिस या पल्मोनवी एंबोलिजम को रोकता है. यह दोनों दवाएं मिलकर रक्त का थक्का बनने से रोकती हैं और मौजूदा थक्का को आकार में बढ़ने से रोकती हैं. इसे नियमित रूप से लें और इस दवा के असर को बढ़ाने के लिए लाइफ स्टाइल में उप्युक बदलाव करें जैसे स्वस्थ और सक्रिय रहना. अगर आप बहतर महसूस करते हैं, तब भी इसे लेते रहें. डेपलेट ए टेबलेट के साइड इफेक्ट खून निकलने की प्रवरिती बढ़ जाना, नाक से खून बहना, डेपलेट ए टेबलेट का इस्तेमाल कैसे करें, इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें, इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नही डेपलेट ए 75 टेबलेट भोजन के साथ लेना चाहिए, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद